नमस्कार, शुरुवाज जी निचुर पेथी में आज आपका एक बार फिर चिस्वागत हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं कि मुँ में अगर छाले हो जाते हैं, तो उसके लिए क्या घरेलू उपाय हैं। क्योंकि अक्सर होता क्या है कि जब हमारे पेट का डाइजेशन गडबड़ होता है, तो हमारे मुँ में छाले हो जाते हैं। तो उस छालों को दूर करने के कुछ घरेलू दो उपाय में आपको बता रहा हूं। जो बहुत सरल हैं और कोई भी उसको बड़ी आसानी से अपने घर में कर सकता है। लेकिन इन उपायों को बताने से पहले मैं आपसे एक रिक्विस्ट करना चाहूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, लाइक कीजेगा, शेयर कीजेगा और आपकी जो टिपणियां होती हैं उसका हमें इंतिजार रहता है। जी सारी चीजे जब आप कर लेंगे वो इसने करें कि आपको लगातार नई नई जानकारी हमारे चैनल से मिलती रहेगी और सबसे पहले मिलेगी। अब आपको हम बताते हैं कि वो दो घरे लूपाय क्या हैं। पहला आप असली देशी घी ले लिजेगा एक चम्मच असली देशी घी ले लिजेगा और उसको का करेंगे आप उस घी को रात को उंगली से अंदर मूं में जो चाले हैं उस पे आप लगा कर सो जाईएगा। इश्वर ने चाहा तो सुभे आपको उसमें बहुत आराम मिलेगा। और दूसरा बहुत ही सरल उपाय है कि गाए का जो दूद होता है ना उसकी दही होनी चाहिए। गाय के दूद की जो दही है उसके साथ आप एक केला अगर सुभे खाते हैं तो आपके मूँ के छालों में उसमें आराम मिलता है। तो ये दो सरल से उपाए मैंने आपको बताए हैं और इन उपाय का आप फायदा ले सकते हैं आनंद ले सकते हैं। और दूसरी हर बार में वीडियो में कहने की कोशिश करता हूं कि अगर किसी को हमारे किसी नुष्खे से या उपाये से कोई प्राबलम होती है तो उसको वो तुरंट छोड़ दे उसके लिए शुरुवाद जी या शुरुवाद जी नेचुरोपेथी चैनल का कोई लेना देन नहीं कोई जिम्मेवारी नहीं है आप खुश रहिए तोस्त रहिए मस्त रहिए हस्ते रहिए और अपने अपने धर्म का पालन करते रहिए गा हमारे साथ जोड़े रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया कि दोनों उसके आजमाईएगा बहुत अच्छे हैं और इसका को नुकसान नहीं हैं, सबसे अच्छी बात ये हैं. Thank you very much. एक बार फिर से आपका. Thank you.